Hello friends and welcome to my channel Emerald English Literature. Video को स्टार्ट होने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Emily Dickinson की एक poem जिसका नाम है Because I Could Not Stop for Death. Emily Dickinson की जो पोएम्स होती हैं उनको कोई टाइटल नहीं दिया गया है, लेकिन जो पोएम्स की पहली लाइन है वही टाइटल माना जाता है। ये जो poem है Because I Could Not Stop for Death, ये लिखी गई थी 1863 में, लेकिन ये पब्लिश हुई थी 1890 में पोस्थोमसली, मतलब राइटर की जो पोइटस की डेथ के बाद ये poem पब्लिश हुई थी। Emily Dickinson का बर्थ हुआ था 1830 में और डेथ हुई थी 1886 में। इस poem की थीम है डेथ और इमॉर्टिलिटी। इमॉर्टिलिटी होता है नेवर डाइंग, अमर हो जाना। चलो अब हम ये poem को डिस्कस करते हैं लाइन बाय लाइन। कहता है Because I could not stop for death, क्योंकि मैं डेथ के लिए नहीं रुक सकी, he kindly stop for me, तो डेथ ने मेहरबानी की और मेरे लिए रुक गई। The carriage held but just ourselves, जो कैरेज था, जो बग्गी थी, जो गाड़ी डेथ लेकर आई थी, उसमें सिर्फ हम दोनों के लिए जगह थी, डेथ के लिए और मेरे लिए। एंड इमॉर्टिलिटी, और इमॉर्टिलिटी के लिए जगह थी। इमॉर्टिलिटी होता है नेवर डाइंग, कि जब डेथ हो जाती है तो जो सोल है वो निकल जाती है बॉडी से, तो उसकी कभी डेथ नहीं होती, वो वो अमर रहती है, नेवर डाइंग होती है जो सोल। We slowly drove, हम बिल्कुल आस्ता चल रहे थे। कौन? पोइटिस कह रही है कि वो और जो डेथ है वो बिल्कुल स्लोली चल रहे थे। He knew he knew no haste, क्योंकि उसको कोई जल्दी नहीं थी, डेथ को भी कोई जल्दी नहीं थी, तो इसलिए हमारी जो गाड़ी है, कैरेज बग्गी है, वो बिल्कुल आस्ता चल रही थी। And I had put away my labour and my leisure too, और क्योंकि मैंने अपना मैंने अपना जितना भी काम और जितना आराम था सब पीछे छोड़ दिया था। फॉर his civility, सिर्फ डेथ की सिविलिटी की वजह से। सिविलिटी होती है उसकी पोलाइटनेस के, जो डेथ का जो पोलाइट बिहेवियर था कि वो खुद मुझे लेने आई, मैं तो नहीं गई थी, वो खुद आई, जो उसकी कर्टसी है, यानी जो डेथ है वो बाअदब है, वो बहुत अदब से मुझे लेने आई थी, कर्टसी के साथ, पोलाइट बिहेवियर के साथ आई थी, तो मैंने भी अपना काम और अपना सारा लेबर छोड़ दिया। We passed the school, और हम एक स्कूल के पास से गुजरे। Where children strove at recess in the ring, जहाँ पर बच्चे रिसेस के टाइम जब ब्रेक होती है तब वो खेल खेल रहे थे और कोई रिंग चलाने की कोशिश कर रहे थे। We passed the fields of gazing grain, और फिर हमने उसके बाद जो ग्रेन्स के खेत, अनाजों के जो खेत हैं उनको हमने पास किया। We passed the setting sun, और हमने डूबते हुए सूरज को भी पास किया। Or rather he passed us, या फिर उसने हमें पास किया। The dew drew quivering and chill, अब जो ओस थी, शबनम थी, क्योंकि शाम का वक्त था तो ठंडी हो रही थी, ठंडी थी और कांप रही थी, कपकपा रही थी। For only gossamer my gown, और जो मेरा गाउन था वो बहुत वो गोसामर मतलब एक थिन फैब्रिक से बना हुआ था, बहुत लाइट फैब्रिक से बना बना हुआ था, तो वो भी कांप रहा था, मतलब मैं कांप रही थी। माई टिपेट, और जो मेरा फ़र वाला स्टोल था, जो मैंने गले में मफलर डाला हुआ था, सॉफ्ट जो फ़र का बना था, वो वो भी जो था और उसके बाद आनली ट्यूल और मैंने एक नेट वाला व्हील एक स्कार्फ एक पर्दा जो नेट का वो मैंने स्कार्फ डाल के रखा हुआ था तो ये सब कपकपा रहे थे क्योंकि ठंड हो रही थी। We passed before a house that seemed फिर हम एक घर के सामने से गुजरे जो ऐसा लग रहा था a swelling of the ground कि ज़मीन पर कुछ स्वेल हो गया हो, उबर, ऊपर उभरी हुई हो। एक्चुअल में वो एक कबर थी, ग्रेव थी, जो कि ज़मीन के ऊपर ऐसे स्वेल हुई थी, वो थोड़ी एक्स्ट्रा ऊपर दिख रही थी। The roof was scarcely visible उसका छत, वो जो घर था, उसका छत तो मुश्किल से ही दिख रहा था। The cornice in the ground और जो छज्जा था, उसका वो बिल्कुल ग्राउंड के साथ था। एक्चुअली वो कब्र को हमको बता रही है कि जब वो एक कब्र के पास से गुजरे तो उसका वो वो कैसी दिख रही थी। Since then 'tis centuries and yet तब से लेकर सदियाँ गुजर गई और अब तक feels shorter than the day ऐसा लग रहा है कि अभी एक भी दिन नहीं गुजरा, जबकि सदियाँ गुजर गई हैं इस बात को, एक भी दिन से ये छोटा लग रहा है। I first surmise the horses head were toward eternity और मैं सरमाइज होता है इमेजिन करना, मैं इमेजिन करती हूँ घोड़ों के सिर एटर्नी की एटर्निटी की तरफ जाते हुए। एटर्निटी होती है इनफाइनाइट टाइम कि जिसका कभी ख़ात्मा नहीं होता। तो उस तरफ वो इमेजिन करती है कि वो जो बग्गी है, उसके जो घोड़े हैं, उनका सर एटर्निटी की तरफ जा रहा है, क्योंकि डेथ के बाद जो सोल होती है वो उसकी, वो कभी नहीं मरती है। तो वो इनफाइनाइट टाइम के बारे में बता रही है कि वो इनफाइनाइट टाइम की तरफ जा रहे हैं जो हॉर्सेस के, अब वो कभी ख़त्म नहीं होगा, कभी डेथ नहीं होगी वहाँ पर जाके। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की अपडेट मिलती रहे।